कि आपके सामने लूट हुआ ना सर राबर का वगर कोई दूसरा माल लूट किया सर नहीं ने कोई दूसरा माल नहीं कि इसके जिमादर आप होंगे दोस्तों यह जो छोटी सी वीडियो क्लिप आपने देखी और जो शक्स इसके अंदर बोल रहा है उसका नाम है हितेश कुमार मिश्रा यह ड्राइवर है उस गाड़ी के जिसके सामने वो खड़े होकर यह वीडियो बना रहे है आठ साल से ड्राइवर है 29 साल सरफ इनकी उमर है और यह अगर तला तरिपुरा की राजधानी अगर तला में यह वीडियो बना है वह एक नया तरीका है कंपनियों का एक स्क्यूरिटी के कल को कोई रस्ते में माल पकड़ा जाए कोई और चीज़ पकड़ी जाए तो हमारी सेफटी रहे लेकिन दुख की बात यह है के हितेश कुमार मिश्रा यह माल लेकर पंजाब नहीं पहुंच सके रास्ते में ही उनकी मौ बर्स को भी पहचानना मुश्किल हो गया ऐसा क्या हुआ है तेश कुमार मिश्रा के साथ इस सफर में बताऊंगा आज की स्कास ग्राउंड रिपोर्ट में छोटे से कमर्शिल के बाद ट्रक हो या बस टैक्सी हो या आटो छोटा हाथी हो या पिकड़ इन सबका भीमा सिर्फ और सिर्फ ट्रांश्पोर्ट मॉल से बस, गाड़ी की आरसी और पुरानी भीमा कॉपि ट्रांसपोर्ट मॉल एप में डाले या 9831 पर वट्सैप कर दे तो गाड़ी का भीमा सिर्फ और सिर्फ ट्रांसपोर्ट मॉल से ट्रांसपोर्ट टीवी पर आपका सौगत है दोस्तों मैं हूं मनिंदर सिंग और आप देख रहे हैं Ground Report तो जिस ड्राइवर की हम बात कर रहे हैं हितेश कुमार मिश्रा उनका नाम है और गाड़ी के मालक जाकर रजा उत्तर परदेश के रहने वाले हैं और ये गाड़ी कश्मीर फ्रेट कैरियर अगरतला के एफसी के नाम से ये कंपनी फेमस है वहां पर ट्रांस्पोर्ट कंपनी है उन्होंने ये माल लोड करवाया था एक लाख रुपए भाड़ा था अगर सब कुछ ठीक ठाक था गाड़ी के नंबर स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मार्च 2022 बिल्कुल नहीं गाड़ी आप कह सकते हैं और ये साथ जलाई की घटना है जब ये माल लेकर वहां से चले हैं जो वीडियो आप देख रहे हैं तो साथ जुलाई 2022 की रात को शायद वहां स से लान आप मैं में घाल्य यां अब हमम इस तरीके से खराब हो गई है मैं तो शोखले लड़ंड की जो एजैंसी थी लोकस या जो भी पास बी시죠 को फोन किया जाता है वो बताते हैं कि इद है इस वजह से ओवर लोड है वहाँ पर और जल्दी मेकानिक नहीं आ सकता है तो इमीजेटली वहाँ कैसर कब आएगा कब तक आएगा मिस्त्री तरीके से ओब बात कर रहे हैं नॉर्मल जीसे हम बात करते हैं तीन तक वह जंगल में गाड़ी मालिक उसका करता है लेकिन जब मेकैनिक का वहां से फोन आता है तो सब हके बके रह जाते हैं आ तेरा जुलाई है साइड की विंडो की जो जालियां है वो टूटी पड़ी हुई है ऐसे खीच कर जैसे किसी ने उनको खाड़ा हो वहां से और गाड़ी का शिशा भी टूटा हुआ है तो और मुझे ड्राइवर वहां पर कहीं मिलने रहा यह इतनी बात सुनकर जो मालक है वो भी डर जाता है वो इमीजेटली यूपी से चलता है और साथ में हितेश का जो छोटा भाई है उसको भी साथ लेकर दोनों लोग वहां से चल पड़ते हैं तो तेरा तरीक को गाड़ी मालक को यह बात पता चलती है और पंदरा तरीक को ही वो इस जगा पर रत्ता चेड़ा जो नाम की जगा पर वहां पर वह पहुंच जाते हैं साथ में ड्राइवर का भाई पहुंच जाता है पुलिस को इन फॉर्म हो चुका होता है तब तक पुलिस साथ में लगती है और थोड़ा आप देखेंगे अगर तस्वीरों के अंदर साथ में काफी द्रक्त नजर आ रहे हैं जो के पहले तो ओननर वह तो पहचान ही पाता है कि किसी। इन्सान का कंकाल वह नहीं इतनी पूरी हालत होती है। वह उसको कुछ हिस्टा रह गया हो तो उस से slept पहचान लेता है वो कहता है कि नहीं ये हितेश की ही बॉड़ी है वो कन्फर्म करता है खुद उनका छोटा भाई तो उसके बाद दोस्तों ये बहुत ही चुका देने वाली और ड्रा देने वाली घटना थी तो और खलासी कहां गया अगर आपकी गाड़ी को गलत तरीके से प से झोल retro Sonной लेकिन वह जानकारी नहीं देता है वो क्या जानकारी चाम थोड़ी देर में बताथा हो उससे पहले वहां पर जो बात चल रही है या जो ही जो मुडर यह कह सकते हैं उसके अंदर दो यह है पहली तो यह है जो गॉपाल सлы मारे ठ्रांसपोर टीवि के विवयान जिन्होंने ये खबर दी असलमें सबसे पहले और गाडी मालक से हमारी बात करा ही गाड़ी मालक थोटे शाइद डरा होता है जो चैद्ट कर रहें कर दहुंकि को इस बरी तरह से और और शायद है उतेश पी ऐसा ही हुआ है ऐसा बहुत लोगों का वहां पर मानना है चावण अंचार के लोगों को कोई मकसद नहीं था, माल सही सलामत है, वैसे का वैसा इतने दनों से वही पढ़ा हुआ है, कोई नुकसान माल को नहीं हुआ है तो फिर क्या हुआ है? अब उसमें ओरगन नीकाल लिए गाए पेहले औ और बाद में उसको मारा गया यह पता नहीं है यह बात क्लियर है कि डेट बॉड़ी के उपर ऐसे डाला गया है और वहां पर मैं आपको बताओं कि अगर गाड़ी में किसी चीज़ का नुकसान हुए तो आप देख रहे हैं कि जालियां टूटी हुई है शिशा टूटा हुआ गोगा है एक बैटरी के उपर कुछ प्लास्टिक का पेपर सा है लगाव उसके प्लग के उपर वो नज़र आ रहा है और कुछ भी गाड़ी को नहीं हुआ तो ऐसा लग रहा है कि बॉड़ी के उपर ऐसे डाला गया तजाब डाल कर उसको डीकमपोज कर दिया गया है तांक कि तुम वहां से क्यों चले गए तुम तो ने बोला मैं तो पहले ही वहां से भाग गिया क्यूंकि वहां पर एक छोटी से लड़ाई हो गई थी किसी लड़की को औरत को छेडने के आरोप लगा ड्राइवर के उपर हितेश दो खलासी के ऊपर भी हो सकता है लेकिन अगर खलासी का वर्जन सच माने तो फिर ये भी हो सकता है कि जिन लोगों से जगडा हुआ उन्होंने ये पूरा काम कर दिया ड्राइवर गाड़ी के के बंब में था एक त्यूरी के वहार केविंद में था वह बाहर निकल नहीं रहा होगा अगर लोग इकठे ओक्ते ओके आगए तो उन्हों ने जालिया तोड़ी शिशा तोड़ा ड्राइवर को बाहर को बाहर निकाला और और उसके जो है उसका कतल कर दिया गया एक walking कुरी घटना का पता सिर्फ खलासी बता सकता है कि आखिरकार हुआ क्या था तो खलासी को बुलाकर अराम से बिना उसे डराए पूछताश करनी चाहिए और उन लोगों का भी कोई सुराग लगाना चाहिए अगर सच में ऐसा कुछ हुआ है या फिर वह गरो की बात है जो कहा जा रहा है कि जो और निकाल लेता है और वहां पर इस तरीके से जो है कतल कर दिया जाता है लोगों को गायब हो जाते हैं कुल मिलाकर यह खराब किसमत थी सेरा तरीक को जो है मेकैनिक वहां पर पहुंचता है चार दिन जो थे कोई भी कारण रहा हो लेकिन मौत तेश की शायद उसी वजह से हो गई कि उस जंगल एरिया था और वहां पर सड़के सेफ नहीं है यह मैं बार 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 बोलना नहीं चाहता है बहुत सालों से बोल रह जाते हैं अगर यह सच में ही खतरनाक था तो शायद वहां से हितेश को या उसके खलासी को आ जाना चाहिए था लेकिन उसकी डेडिकेशन अपनी जिम्मेबारी है गाड़ी को सेफ रखना है माल को सेफ रखना है इसलिए मैं कहता हूं कई बार के ड्राइवर जो है ना वो जोन दो नोकरी बहुतता है कम से कम दो करता है एक गाड़ी चलाता है और उपर से वह चौकिदरी भी करता है गाड़ी चलाता है और सैल्डी एका से ढंचे नहीं मिलती आज की वीडियो उसको जाद से जाद शेयर करें और लाइक करें ट्रांस्पोर्ट टीवी देखने के लिए बहुत बशुक्रिया आपकी गाड़ी खाली नहीं हो रही और आपको हॉल्टिंग चार्ज भी नहीं दिया जा रहा या फिर आपसे डाले की मांग हो रही है या फिर आपको भाड़ा ही नहीं दिया जा रहा आर्टियो और टोल अधिकारी आपको जीवी डवलीओ पर 5 फीसीदी की छोट नहीं दे रहे या फिर आपका फिनेंसर गलत तरीके से आपकी गाड़ी पकड़ कर ले गया अगर आपको ऐसी कोई भी समस्य आ रही है तो आप हमसे हेलप लाइन के उपर संपर्थ कर सकते हैं जिसके लिए आपको डाउनलोड करनी होगी ट्रांस्पोर्ट मॉल एप